बाबा फरीद, शेक फरीद या ख्वाजा फारिदुद्दीन मसूद गंजशिकर एक सूफी संत थे और बारहमी शताबदी के दौरान पंजाब के वे सबसे महान संतों में से एक थे. उन्हें पंजाबी भाशा का पहला कवी कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि बाबा फरीद की प्रेरनादाई और जीवन संबधी कविताई सिखों के पवित्र ग्रंथ, श्री गुरु ग्रंथ साहिब में लिखी हैं. हाला कि बाबा मुस्लिम थे, लेकिन फिर भी हिंदूओं ने उनका सम्मान किया था. बाबा फरीद का जन 1173 ईसवी के रमजान महीने में पंजाब के कोटवाल गाउं अब पाकिस्तान में हैं, में हुआ था. अपने जीवन के प्रारंभिक दिनों में उनके नाम के साथ, शकर गंच चीनी का खजाना, जो डागया, इसके पीछे एक प्राचीन कहानी है. एक युवा लड़के के रूप में बाबा फरीद को अपनी मादवारा रोजाना नमाज अदा करने के लिए कहा जाता था. वो कहता था कि मुझे अल्लाह से क्या मिलेगा. मैं क्यूं करून नमाज? शेक फरीद जी को खजूर बहुत पसंद थे इसलिए एक दिन उनकी माने उनसे कहा कि अल्लाह तुझे खजूर देगा. बाबा फरीद की माने नमाज अदा करने के लिए एक चटाई डाली और उस चटाई के नीचे कुछ खजूर छिपा दिये ताकि वहुसे अल्लाह का वर्दान समझे. एक दिन बाबा फरीद की मान चटाई के नीचे खजूर रखना भूल गई, लेकिन उसकी नमाज के बाद एक करिश्मा हुआ उसने चटाई के नीचे खजूर रखे पाए. उस दिन से उसने अपने बेटे को शकर गंज के नाम से बुलाना शुरू कर दिया. सिर्फ 16 साल की उम्र में ही बाबा फरीद को हच पर भेजा गया था, वहां पर वे अब्दुल रही मंसारी के घर पर ठहरे. पंजाबी भाषा में बाबा फरीद का नियंतरन और प्रवाह देखने के बाद, एक फकीर बाबा ने भविश्यवानी की, की वह एक दिन एक महान संथ बनेंगे. पंजाब से लोटने के बाद बाबा फरीद को धर्मशास्त्र का ज्यान प्राप्त करने के लिए दिल्ली भेजा गया. बाबा फरीद अर्भी, फार्सी और अन्य भाषाओं को जानने वाले ज्यानी संथ थे, लेकिन पंजाबी भाषा से उनको बहुत लगाव था इसलिए उन्होंने अपने सभी दोहों को पंजाबी भाषा में लिखा था. बाबा फरीद ने साहितिक काम के लिए पंजाबी भाषा का प्रदर्शन किया. उस समय पंजाबी भाषा कम परिश्कृत मानी जाती थी. बाबा फरीद अपने दोहों के लिए दूर दूर तक जाने जाते थे. बाबा फरीद के काम से पहले पंजाबी साहित्य में बहुत ज रखा गया था। ऐसा कहा जाता है कि बाबा फरीद के शहर को मोखलपूर के नाम से जाना जाता था और वे राजा मोखल के किले के पास 40 दिनों के लिए अलगाव के लिए बैठे थे। राजा इस दिव्य व्यक्ति से बहुत प्रभावित हुआ और उस शहर का नाम उनके नाम के साथ जोड दिया। वह स्थान जहां बाबा फरीद ने बैठ कर ध्यान किया था उसे बाबा फरीद का टीला के रूप में जाना जाता है। प्रत्येक वर्ष शहर में बाबा को याद रखने के लिए तीन दिवसियत योहार जिसे बाबा शेक फरीद आगमनपूर्ग मेला कहा जाता है, 21 सितंबर से 23 सितंबर तक मनाया जाता है। 1266 CE में मुहर्रम महीने के पांचवे दिन, म्यूमोनिया बीमारी से पीडित होने के कारण बाबा फरीद का निधन हो गया। वह पाक पत्तन शहर के बाहर दफनाए गये थे। पाक पत्तन बाबा फरीद द्वारा महा जाता है। उनको पंजाबी साहित्य परंपरा और आधुनिक पंजाबी संस्कृती का संस्थापक बुलाना गलत नहीं होगा। हमारी वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल बटन धभा बीमात भूलना डिस्क्रिप्शन में किताब की लिंक दी गई है। नीचे दी गई डिस्क्रिप्शन में फेस्पुक पेज की लिंक पर जाकर लाइक जरूर करना। ये सुनकर केसा लगा कमेंट जरूर करना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाब अफरीद, शेक फरीद, या क्वाद।